केबीसी के मंच पर तमाम ऐसी बातें होती हैं जो लोगों को पता नहीं होती और उनमें से कई ऐसी बातें होती हैं जो बेहद ही दिलचस्प होती है। इस बार केबीसी के मंच पर amitabh bachchan ने बताया कि कैसे उन्हें डांट पड़ गई थी। जी हाँ, ट्वेल्थ फेल की टीम यानी कि बॉलीवुड एक्टर विक्रांत मैसी जब amitabh bachchan के सामने हॉट सीट पर बैठे थे और बातों का दौर शुरू हुआ, तब amitabh bachchan ने खुद को पड़ी डांट के बारे में बताया। अपने आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि amitabh bachchan को किससे डांट लगाई थी और क्या था पूरा मामला। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए पूरा वीडियो। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को Like कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि बॉलीवुड के मशहूर एक्टर विक्रांत मैसी amitabh bachchan के शो केबीसी के मंच पर पहुंचे। उनके साथ आईपीएस ऑफिसर डॉक्टर मनोज कुमार शर्मा भी मौजूद थे। amitabh bachchan के साथ बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ। इस दरमियान निजी जिंदगी से जुड़ी कई बातें भी शेयर की गईं और बातों ही बातों में amitabh bachchan ने विक्रांत की फिल्म बारहवीं फेल के निर्देशक विधु विनोद चोपड़ा से जुड़ा हुआ एक किस्सा सबके साथ शेयर किया। amitabh bachchan ने बताया कि कैसे विधु विनोद चोपड़ा वक्त के बेहद पाबंद हैं। हालांकि आपको ये भी बता दें कि amitabh bachchan भी बॉलीवुड जगत में वक्त के बेहद पाबंद माने जाते हैं और वो हमेशा ही शूटिंग के सेट पर निर्धारित समय से पहले पहुंच जाते हैं। लेकिन amitabh bachchan जब एक दिन विधु विनोद चोपड़ा के सेट पर देरी से पहुंचे तो amitabh bachchan को डांट पड़ गई थी। amitabh bachchan ने बताया कि हम एक बार एक फिल्म की शूटिंग कर रहे थे। काम करते करते देर रात हो गई थी। हमने रात के करीब तीन बजे पैकअप किया। पैकअप के बाद विधु विनोद चोपड़ा ने मुझसे अगली सुबह छह बजे आ जाने के लिए कहा। मैं हैरान था और मैंने उनसे कहा, आप पागल हो गए हैं। amitabh bachchan ने आगे बताया कि उन्होंने कहा कि इतनी देरी से पैकअप करने के बाद आप चाहते हैं कि कल मैं इतनी जल्दी आ जाऊं। amitabh bachchan बताते हैं कि बावजूद इसके वो अगली सुबह छह बजकर दस मिनट पर सेट पर पहुंच गए थे। amitabh bachchan ने कहा कि उन्होंने मुझे पूरे क्रू के सामने डांटा कि आप दस मिनट लेट हैं। दोस्तों, समय की कीमत सभी को समझनी चाहिए और हर किसी को समय की कदर करनी चाहिए। विक्रांत मैसी ने भी विधु विनोद चोपड़ा के साथ काम करने को अपना सबसे बेस्ट अनुभव बताया। उन्होंने कहा कि कैसे वो चीजों को बिल्कुल अलग नजरिए से देखते हैं। amitabh bachchan ने भी विक्रांत मैसी के काम की खूब तारीफ की। तो आपका इस बारे में क्या कहना है? क्या दस मिनट के लिए amitabh bachchan को डांटा जाना वाकई सही था?
और समय की कद्र के बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके हमें आप जरूर बताइएगा। हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। और हाँ, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। आपके सपोर्ट का हमें इंतजार रहेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और आगे आप देखिए, चलिए देखते हैं। <laughs>